Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, community health officer CHO की एक और बड़ी वैकेंसी की नोटिफिकेशन के साथ हम यहाँ पर आ चुके हैं। इस बार जो ये वैकेंसी जारी की गई, आप देख सकते हैं कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर CHO की ये वैकेंसी है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये वैकेंसी रहेंगी। और ये जो वैकेंसी की नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई हैं, आप देख सकते हैं बहुत ही बड़ी संख्या में वैकेंसी निकाली गई, 1400 पदों के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। तो बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी, 1400 पदों के लिए वैकेंसी की नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी कर दी गई है। तो फ्रेंड्स, इस वैकेंसी की पूरी अपडेट हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। और सबसे पहले आपको यहाँ पे बता दें कि ये वैकेंसी जो निकाली गई है 1400 यानी कि 1400 वैकेंसी, ये ALL INDIA VACANCY रहने वाली है। तो आप किसी भी राज्य से हों, किसी भी स्टेट से हों, आप अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते आप जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगी गई है उसको आप फुलफ़िल कर रहे हो, उसको आप पूरा कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो में लास्ट तक बने रहें, पूरी जानकारी आपको इसमें प्रोवाइड की जाएगी। इसमें आपको बताया जाएगा कि नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे आपको बता दी गई 1400। इसके लिए क्वालिफिकेशन आपकी क्या रहने वाली है, एज लिमिट क्या रहेगी, कब तक अप्लाई करना है यानी कि लास्ट डेट क्या रहेगी, इसके साथ साथ आपकी सैलरी क्या रहेगी, ठीक है, और अन्य सारी जानकारियाँ भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी। क्वालिफाइंग मार्क्स कितने रहेंगे, इन सब की जानकारी आपको यहाँ इस वीडियो में मिलने वाली है। और कहाँ से वैकेंसी जारी की गई है इसकी भी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलते हैं फ्रेंड्स डायरेक्टली अपडेट पर। तो सबसे पहले देखते हैं वैकेंसी की नोटिफिकेशन जो जारी की गई है। इसके यहाँ पे इस वैकेंसी टेबल से ही चलते हैं। तो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की यहाँ पे वैकेंसी है। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर ऑफ पोस्ट दी गई है 1400 पद यहाँ पे निकाले गए हैं, 1400 वैकेंसी है, जिसमें कि आप देख सकते हैं यूआर की 560 वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के लिए 140 वैकेंसी है, एसटी के लिए तीन सौ चार चौंसठ पद हैं, एससी के लिए 140 पद हैं, बीसी वन के लिए 112 पद हैं और बीसी टू के लिए 84 पद यहाँ पे रखे गए हैं। इस तरह से टोटल 1400 पदों के लिए यहाँ पे वैकेंसी जारी कर दी गई है। इसके बाद यहाँ पे हम इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसेंशियल क्वालिफिकेशन जो यहाँ पे दी गई है आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है BSc nursing oblique post BSc nursing with integrated curriculum of certificate programme in community health CPCH from any recognised nursing colleges that have integrated curriculum and passed in, in or after academic year 2016 से 2020, यानी कि 2016 से 2020। तो यहाँ पर आपका अगर आपने बीएससी नर्सिंग किया है या फिर आपने पीबी बीएससी नर्सिंग किया है और साथ में integrated curriculum of certificate programme in community health यानी कि सी पी सी एच का आपके पास सर्टिफिकेट है और ये रिकॉग्नाइज्ड है नर्सिंग कॉलेज या और साथ में having have integrated curriculum and passed in after after. तो और साथ में जो है आपने बीएससी नर्सिंग पीबीएससी किया है और साथ में सीपीसीएच का सर्टिफिकेट है और साथ में अगर आपका ये जो एकेडमिक ईयर है 2016 से 20 का है, 2016 से 2020 के बीच का है, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपकी इसेंशियल क्वालिफिकेशन है और किस बैच के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, दो हज़ार सोलह से बीस वाले कैंडिडेट्स इसके बीच के हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी जो सैलरी आपकी रहेगी, रेम्यूनरेशन आप देख सकते हैं रुपीज़ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड यहाँ पर रखी गई है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड दिया गया है ये आपका जो है मेन सैलरी रहेगी और इसके साथ साथ यहाँ पे जैसा कि आप सी एच ओ की वैकेंसी में जानते हैं पंद्रह हज़ार यहाँ पे इंसेंटिव भी आपको दिया जाएगा, वो आपका इंसेंटिव परफॉर्मेंस बेस रहेगा। तो इस तरह से आपको टोटल अगर सैलरी आपकी बनेगी तो पच्चीस हज़ार प्लस पंद्रह हज़ार तो आपकी चालीस हज़ार यहाँ पे सैलरी रहने वाली है। तो सैलरी भी बहुत अच्छी आपकी यहाँ पे मिलने वाली है। तो ये हो गई आपकी वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन, क्वालिफिकेशन और सैलरी। अब देखते हैं वैकेंसी जारी कहाँ से की गई है। तो इस बार जो ये वैकेंसी जारी की गई है यहाँ पर आप देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ झारखंड की तरफ से वैकेंसी जारी की गई है। Jharkhand rural health mission society, department of health medicine education and family welfare, Namkum Ranchi से वैकेंसी जारी की गई। एनएचएम के अंतर्गत ये वैकेंसी यहाँ पे रहेंगी। Notice for providing contractual service as community health officer, तो यहाँ पर सीएचओ की पोस्ट है, कॉन्ट्रेक्चुअल सीएचओ की पोस्ट यहाँ पे रहने वाली। एडवर्टीजमेंट नंबर यहाँ पे आपका दिया गया है। Jharkhand rural health mission society invites application from eligible candidate for providing providing contractual services as community health officer CHO for a period of one year under national health mission Jharkhand. तो यहाँ पर आप लोगों से ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट किया जा रहा है और ये जो वैकेंसी रहेगी सीएचओ की वो आपकी एक साल के लिए इसका पीरियड रहेगा और आगे जो है आपके पर जो है आगे इसको जो है बढ़ाया भी जाएगा। तो वो आपका बाद का है, लेकिन पहले एक साल के लिए रहेगा, उसके बाद इसको इंक्रीज किया जाएगा। फिर यहाँ पे जो वैकेंसी रहेगी आपकी वो नेशनल हेल्थ मिशन झारखंड के अंतर्गत ये वैकेंसी रहेगी। Details of vacant positions, remuneration and number of post, essential qualification are mention in below. तो इस यहाँ पे वैकेंसी के नीचे इन्फॉर्मेशन दी गई है, वो मैंने आपको पहले ही दे दी कि कितनी वैकेंसी है, क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, एज और साथ में आपकी सैलरी कितनी रहने वाली है। अब इसके बाद यहाँ पे जनरल इन्फॉर्मेशन दिए गए हैं जो बहुत ही ज़रूरी है, इसको यहाँ पर आपको देखना होगा। तो यहाँ पे आपको सारे मेन मेन पॉइंट्स इसमें दिए गए हैं, ये आप सभी लोग इसको रीड कर लेंगे। अभी मैंने जैसा कि आपको बताया कि सैलरी की जो अभी इन्फॉर्मेशन आपको दी थी मैंने, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पॉइंट नंबर फोर्थ में दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं selected candidates shall be awarded as CHO and will be entitled for fixed remuneration of rupees twenty five thousand. तो पच्चीस हज़ार रुपये आपकी फिक्स्ड सैलरी है और पर मंथ, इसके साथ and maximum rupees fifteen thousand per month as performance based incentive in accordance with relevant guidelines. तो यहाँ पर पंद्रह हज़ार जो है आपका इंसेंटिव रहेगा परफॉर्मेंस बेस्ड, तो वो आपको अलग से मिलेगा। तो इस तरह से अगर जो फिक्स्ड सैलरी और इंसेंटिव सैलरी मिला के बात की जाए तो फोर्टी थाउजेंड आपकी सैलरी यहाँ पर रहेगी। तो ज़बरदस्त सैलरी आपको यहाँ पे मिलेगी। तो ये तो आपकी सैलरी की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है। अब इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ और भी पॉइंट्स यहाँ पे नीचे दिए गए हैं। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट यहाँ पे मिनिमम ट्वेंटी वन ईयर्स रखी गई है, यानी कि इक्कीस साल मिनिमम होनी चाहिए। और ये जो एज की काउंटिंग की जाएगी आपकी कैंडिडेट की वो फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को की जाएगी। अब यहाँ पे एज लिमिट मैक्सिमम देख सकते हैं अनरिजर्व्ड और ई डब्ल्यू एस के लिए thirty five years, B C one और बी सी टू के लिए thirty seven years, female unreserved B C one और बी सी सेकेंड के लिए thirty eight years, S C S T male and female के लिए फोर्टी ईयर्स यहाँ पे एज लिमिट रखी गई। Age relaxation of five years shall be given to दिव्यांग या पी एच कैंडिडेट्स के लिए रखी गई है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वालिफाइंग मार्क्स क्या रहेगा। तो यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस आपको बताया गया है। तो सिलेक्शन प्रोसेस बताया गया, selection will be done on merit as certain by the scores obtained in the final BSc and post basic BSc theory and practical examination. Candidates have to obtain minimum number as below category. तो यहाँ पर आपके जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा वो आपका मेरिट बेस पे रहेगा और मेरिट आपकी बनेगी जो बीएससी या पीबीबीएससी जो भी आपने किया है, साथ में जो प्रैक्टिकल एग्जाम है उनके जो मार्क्स हैं उनको जोड़कर आपकी मेरिट बनाई जाएगी। तो उसके आधार पर आपका यहाँ पर जो है मेरिट बनेगी। अब इसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं उसके लिए आपका जो क्वालिफाइंग रहने चाहिए वो forty percent for unreserved category के लिए है, फोर्टी परसेंट ही आपका ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के लिए, thirty six point five B C one B C two के लिए, थर्टी फोर परसेंट जो है फॉर बी सी वन के लिए, thirty two percent for S C S T and category women applicants के लिए और thirty percent for P G T candidates के लिए यहाँ पे रहेगा। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ के लिए आपका देख सकते हैं date of birth mention in matriculation certificate. तो जो आपके हाई स्कूल में डेट ऑफ बर्थ मेंशन है वही आपका होना चाहिए। Treated as proof of date of birth, date of birth. तो डेट ऑफ बर्थ के लिए आपका हाई स्कूल की मार्कशीट में जो डेट ऑफ बर्थ है वही रहेगी और उसी को एक्सेप्ट किया जाएगा। No other documents for the date of birth shall be accepted. उसके अलावा एज लिमिट के बारे में अगर कोई भी डॉक्यूमेंट लगाते हैं तो वो आपका एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। एलिजिबल कैंडिडेट्स में apply through online before eight July twenty twenty three। तो आठ जुलाई दो हज़ार तेईस से पहले पहले आपको यहाँ पर आवेदन कर देना है। Documents to be submitted include, आपका जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड होगा वो क्या देख सकते हैं इंक्लूड किया गया है। आधार कार्ड होने लगेगा, कास्ट सर्टिफिकेट अगर अप्लीकेबल है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको लगाने होंगे, मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट लगेगा, E W S certificate if applicable है, दिव्यांग सर्टिफिकेट इफ़ अप्लीकेबल अगर है, certificate of integrated curriculum in community health all self attested. तो ये सारे ऑल जो डॉक्यूमेंट लगेंगे वो आपके सेल्फ अटेस्टेड होने ज़रूरी है। ऑल यहाँ पे लिखा हुआ ऑल सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स और एक्सपीरियंस वगैरह जो भी है वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। Only online application shall be considered valid application received through any other source shall not be considered. तो आपको जो आवेदन करना है केवल ऑनलाइन करना है, किसी अन्य माध्यम में अगर आप आवेदन करते हैं तो आपका आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। और यहाँ पे details can be seen on website, तो डिटेल्स आपको यहाँ पे कहाँ पे मिलेंगे, W W dot J R H M S dot Jharkhand dot G O V dot in ये इस वेबसाइट है, इस पर जाके पूरी डिटेल यहाँ पे मिल जाएगी। ये पी डी एफ भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स ये वैकेंसी यहाँ पे जो जारी की गई बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दी है। वीडियो को ज़्यादा लॉन्ग नहीं करते हैं तो यहाँ पे आपको बता दें एक बार फिर से कि 1400 पोस्ट के लिए यहाँ पे वैकेंसी है, ऑल इंडिया वैकेंसी है। तो किसी भी स्टेट से हो आप, किसी भी राज्य से हो, आप अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन बता दी है, सैलरी बता दी, हर एक चीज़ की जानकारी आपको प्रोवाइड कर दी है। तो आई होप ये वीडियो आप सभी कैंडिडेट्स के लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।